आज हम बनाएंगे राजस्थानी कढी, बहुत ही टेस्टी लगती है। नमस्ते दोस्तों, मैं हूं स्वाति, Swati's Kitchen में आपका स्वागत है। तो चलिए शुरू करते हैं रेसिपी को बनाना। कढ़ी बनाने के लिए सबसे पहले मैंने यहाँ पे तीन बड़े चम्मच खट्टा दही लिया है। दही बहुत ज़्यादा खट्टा नहीं होना चाहिए, इसलिए मैंने दही का इस्तेमाल कम किया है। अब हम इसे बेसन को ऐड करेंगे। तो यहाँ पे मैंने आधे कप से थोड़ा ज़्यादा बेसन ले लिया है। अब इसे दही में डालेंगे और अच्छी तरह से मिक्स करेंगे और साथ में पानी डालेंगे। यहाँ पे हमें बहुत ज़्यादा पानी डालने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि हम बाद में भी इसकी कंसिस्टेंसी एडजस्ट कर सकते हैं। अब हम कढ़ी बनाएंगे। उसके लिए मैंने यहाँ पे एक कढ़ाई ले ली है। अब हम इसमें एक बड़ा चम्मच कुकिंग ऑयल डालेंगे। ऑयल गर्म होते ही उसमें Mohari डालेंगे। उसके बाद एक मीडियम साइज़ के प्याज को बारीक काट लिया है, उसे ऐड करेंगे और ब्राउन होने तक भुनेंगे। इसके बाद जिंजर गार्लिक का पेस्ट को ऐड करेंगे और एक बड़ा चम्मच हरी मिर्च का पेस्ट भी डाल देंगे और सभी चीज़ों को अच्छे से मीडियम फ्लेम पर भूनेंगे। यहाँ पे हमें मसाले अच्छे से भून लेना है। साथ में बारीक कटा हुआ धनिया के पत्ते हम इसमें ऐड करेंगे। इससे क्या होगा कि हमारा कढ़ी का जो टेस्ट है वो बहुत ही अच्छा आएगा। अब हम इसमें हल्दी ऐड करेंगे और साथ में नमक ऐड करेंगे और सभी चीज़ें को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। यहाँ पे हम जितना अच्छा मसाला भूनेंगे उतना ही कढ़ी में टेस्ट अच्छा आएगा। अब हमने जो कढ़ी के लिए घोल बनाया था उसे हम इसमें ऐड करेंगे और गैस का फ्लेम हाई करेंगे और उसे डालकर कंटिन्यू चलाते रहेंगे। हमें इसे तब तक चलाना है जब तक इसमें उबाल नहीं आ जाता है। कढ़ी को जितना अच्छे से पकाएंगे उतनी ही टेस्टी बनती है। और अब हम यहाँ पे पानी डालेंगे। आप अपने अकॉर्डिंग इसमें पानी डाल सकते हो। तो यहाँ पे मैंने दो कप पानी ऐड कर लिया है। अब हम इसे अच्छे से मिलाएंगे। यहाँ पे कढ़ी हमारी बहुत ही पतली है, आप देख सकते हैं। जैसे ही पकने लगेगी उसमें थिकनेस आने लगेगी। ये देखिए कढ़ी में उबाल आने लग गया है और ये थिक भी हो गई है। इसी टाइम आप अपनी कंसिस्टेंसी को एडजस्ट कर सकते हो। कढ़ी में उबाल आ गया है और हल्दी ने भी अपना कलर छोड़ दिया है। कढ़ी को पकाते हुए आधा घंटा हो चुका है और कढ़ी हमारी बनकर तैयार हो चुकी है, आप देख सकते हैं। अब हम इसमें कुछ धनिया के पत्ते डालेंगे और फिर से इसे एक बार अच्छे से मिक्स करेंगे। यहाँ पे गैस की फ्लेम हमें लो रखनी है और अब हम इसे और स्पेशल बनाने के लिए इसमें तड़का लगाएंगे। आप चाहे तो लगा सकते हो, नहीं तो स्किप कर सकते हो। तो तड़के के लिए मैंने यहाँ पे एक चम्मच ऑयल डालेंगे। ऑयल गर्म होते ही उसमें Mohari डालेंगे और तीन से चार लहसुन की कली ऐड करेंगे और गैस की फ्लेम बंद करके ही हमें उसमें रेड चिली का पाउडर डाल लेना है ताकि ये जल ना जाए।
अब हम इस तड़के को कढ़ी में डालेंगे और अच्छे से मिक्स करेंगे। इससे कढ़ी देखने में भी अच्छी लगेगी और खाने में भी बहुत टेस्टी लगेगी। तो ये लीजिए, हमारी राजस्थानी कढ़ी बनकर तैयार हो चुकी है। आप इसे चपाती के साथ, भाकरी के साथ या चावल के साथ भी खाने में ये बहुत टेस्टी लगती है। और ऊपर से कुछ धनिया के पत्ते डालेंगे। ये देखिए कैसी लगी आज की रेसिपी ज़रूर कमेंट में बताइएगा और लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।